Hello friends, welcome to my channel Competitive Studies. आशा करता हूँ आप सब लोग स्वस्थ है, अच्छे हैं और बेहतरीन तरीके से अपनी preparation को स्टार्ट कर दिए हैं ऑलरेडी। और अगर नहीं किए हैं तो कोई बात नहीं, मेरे साथ जुड़े रहिए ताकि आपका कोई भी एग्ज़ाम का preparation हो वो आप आसानी से कर पाए। मैं मेरे चैनल में एग्ज़ाम रिलेटेड, स्पेशली कोई भी competitive exam रिलेटेड जो भी मैथ्स, रीजनिंग या फिर इंग्लिश है वो सभी अच्छे से डिस्कस करता हूँ आपके साथ, ताकि आपका preparation अच्छा हो पाए और आप कोई भी एग्ज़ाम हो, competitive exam हो, आप आसानी से क्रैक कर पाए। तो चलिए आज भी एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिससे कि आपका नॉलेज डेफिनेटली इंक्रीज़ होने वाला है। तो जुड़े रहिए मेरे साथ और देखते रहिए ये वीडियो जो कि है इंग्लिश के ऊपर। तो इंग्लिश का ये वीडियो अगर देखें तो यहाँ पे मैंने कुछ एरर डिटेक्शन का क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी कोई भी competitive exam के लिए, चाहे वो एसएससी हो या फिर कोई भी स्टेट लेवल एग्ज़ाम हो जिस पे कि इंग्लिश का पोर्शन रहता है, तो फिर ये सब क्वेश्चन उस एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू किया जाए। सो फ्रेंड्स, अगर हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को देखें तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, he was so inquisitive that he rose many questions in the class. तो हमें यहाँ पे निकालना है कि यहाँ पे कुछ एरर है या फिर नहीं है। अगर नहीं है तो हमें नो एरर को चूज़ करना है। तो यहाँ पे पहले अगर देखें तो लिखा हुआ है ही वाज सो इंक्विजिटिव। अभी हमें पता करना पड़ेगा कि इंक्विजिटिव का मतलब क्या होता है। इंक्विजिटिव का मतलब होता है एंथुजियास्टिक अप्रोच, मतलब किसी को अगर कुछ चीज़ करने में अच्छा लग रहा है तो उसको बोलेंगे inquisitive. That he rose many questions in the class. तो यहाँ पे एरर कहाँ पे है, चलिए आप 10 सेकंड का टाइम ले लीजिए और आप आइडेंटिफाई करिए कि यहाँ पे एरर कहाँ पे है। तो चलिए मैं ही बता देता हूँ। यहाँ पे जो लिखा हुआ है रोज़, ये रोज़ का मीनिंग क्या होता है? रोज़ का मीनिंग मतलब कुछ उगना। तो हमें क्या बोला है कि उसने उठाया। तो ये जो सेंटेंस है ये क्या मीन कर रहा है कि उसने क्लास पे बहुत सारा क्वेश्चन को रेज किया, मतलब उठाया। तो यहाँ पे रोज नहीं होगा, ये होगा raised, R A I S E D, raised. तो यहाँ पे एरर कौन सा ऑप्शन में है? ऑप्शन बी में है एरर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पे रोज नहीं होगा, हो जाएगा raised, raised many questions in the class. वैसे ही और अगर हम लोग देखें तो ये रेज्ड क्या है, ये रेज का second form, R A I S E, raise, इसका सेकेंड फॉर्म होता है रेज्ड और थर्ड फॉर्म भी होता है रेज्ड, मतलब सेकेंड और थर्ड दोनों होता है रेज्ड। तो अभी अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है he was born of poor parents but he brought up in an affluent family. तो यहाँ पे एफ्लुएंट का मतलब होता है धनी, मतलब समृद्धशाली, ऐसा कुछ डिफाइन करता है एफ्लुएंट। तो आपको अगर एरर दिखाई दे रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं 10 सेकंड का पॉज ले रहा हूँ यहाँ पे।
तो यहाँ पे एरर होगा बॉर्न में, बॉर्न। ये जो बॉर्न है ये जन्म लेने वाला बॉर्न नहीं है। बार्थ का जो होता है B I R T H birth, वो होता है B O R N born. So B O R N E नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे होगा B O R N born. तो मतलब हम लोग का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन है he was born of poor parents. अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो the university was found in 1950 when India was not self dependent in many aspects. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर एरर दिखाई दे रहा है तो ये जो फाउंड लिखा हुआ है ये क्या होगा, ये देखिए एक पास्ट, मतलब ये भूतकाल का एक सेंटेंस है, मतलब ये पास्ट में हो चुका है, मतलब यूनिवर्सिटी ऑलरेडी एस्टेब्लिश हो चुका है। तो यहाँ पे क्या होगा, फाउंड नहीं होगा, यहाँ पे होगा फाउंडेड, फाउंडेड। तो हम लोग का आंसर हो जाएगा the university was founded in 1950 when India was not self dependent in many aspects. मतलब करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन बी फाउंडेड। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है I complained against him as in spite of many repeated warnings he failed to mend his ways. यहाँ पे अगर हम लोग गौर करें तो कॉम्प्लेंट जो है वो कॉम्प्लेंट कब होता है, एक होता है कॉम्प्लेन और दूसरा होता है कॉम्प्लेंट। तो ये जो कॉम्प्लेन है ये कब यूज़ होता है और कॉम्प्लेंट कब यूज़ होता है, अगर कॉम्प्लेन अगर एक नाउन के फॉर्म में है तो हम लोग यूज़ करेंगे कॉम्प्लेंट, और अगर कोई और अगर ये वर्ब के फॉर्म में है तो हम लोग यूज़ करेंगे कॉम्प्लेन। मतलब यहाँ पे क्या बोला गया है कि मैंने उसके बारे में शिकायत किया, तो यहाँ पे complain as a verb use हुआ है। तो अगर वर्ब यूज़ हो रहा है तो यहाँ पे कॉम्प्लेन नहीं होगा, यहाँ पे होगा कॉम्प्लेन, मतलब ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो failure must not have permanent effect on a person because only the tough survives. तो यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एरर आपको दिखाई दे रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि मैंने देखा है मेरे चैनल पे ज़्यादातर व्यूअर्स नॉन सब्सक्राइबर है, मतलब जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया ऐसे लोग ज़्यादा व्यूअर्स है मेरा। तो प्लीज़ मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि कोई भी मैं वैल्यूएबल टॉपिक पे क्लास कराऊँ तो आपसे वो छूट ना जाए, आप वो अटेंड कर पाओ और अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाओ अपने एग्जाम में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, परमानेंट इफेक्ट। यहाँ पे भी सेम है, A double F E C T affect, और, और एक है E double F E C T, effect. तो कब कौन सा यूज़ करेंगे? ये जो इफेक्ट है, पहला वाला जो एफ और इफेक्ट है, उसका मतलब क्या होता है कि कोई एक दुष्प्रभाव फैलना या फिर कोई भी एक चीज़ अगर कोई प्रोसेस को हैम्पर कर रहा है तो वहाँ पे होगा इफेक्ट और उसका जो रिजल्ट आएगा वो होगा इफेक्ट। तो यहाँ पे क्या हुआ है, परमानेंट रिजल्ट बोला गया है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे इफेक्ट होगा, E double F E C T, effect. Permanent effect नहीं होके यहाँ पे होगा permanent effect on a person because only the tough survives. तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट अभी देख लेते हैं, I keep my cool and never lose my temper even when provoked. तो यहाँ पे क्या बोला है कि मैं हमेशा काम में रहता हूँ, कोई मुझे प्रोवोक करे तब भी मैं अपना टेम्पर लूज़ नहीं करता हूँ। मतलब यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे देखिए L double O S E loose लिखा हुआ है, L double O S E loose. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ढीला, और L O S E loose का मतलब होता है कुछ चीज़ खो देना। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे मैं अपना टेम्पर को खोता नहीं हूँ, मतलब L O S E lose होगा, I never lose my temper. तो यहाँ पे भी ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, he lied on the grass for hours enjoying the cool breeze. तो इसका मीनिंग बोला गया कि उसने घास के ऊपर लेटा और एंजॉय किया कूल ब्रीज को, मतलब ठंडी हवा को। तो यहाँ पे लाइट नहीं होगा, ये जो L I E D lied है ये मतलब है झूठ बोलना, और एल ए वाई ले होता है लेटना। तो यहाँ पे ही लाइट नहीं होगा, ही होगा ही ले, एल ए वाई ले, मतलब ऑप्शन हो गया ऑप्शन ए करेक्ट। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं, during the rainy season many rivers overflew their banks and caused great difficulty. तो यहाँ पे भी सेम है, और मैं फिर एक बार बोलूँगा, अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट टॉपिक में लेके आऊँ वो आपसे छूट ना जाए। अभी देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ओवरफ्लू। ये ओवरफ्लू नहीं होगा, ओवरफ्लो का सेकेंड फॉर्म मतलब पास्ट फॉर्म क्या होता है, overflowed, O V E R F L O W E D, overflowed. तो यहाँ पे ओवरफ्लू नहीं होके होगा ओवरफ्लोड, मतलब ऑप्शन बी हो जाएगा हम लोगों का करेक्ट आंसर। अभी नेक्स्ट अगर देखते तो he lay his luggage aside and lay down to rest for a while.
तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे जो लिखा हुआ है ले, ले का मतलब क्या होता है, ले का मतलब है रखना। और ले का यहाँ पे देखिए एसाइड एंड ले डाउन, यहाँ पे जो ले लिखा हुआ है यह मतलब उसने थोड़ी देर लेटा। इसको क्या करेंगे, ये जो ले दिया हुआ है ये सेकेंड फॉर्म में है, मतलब ये पास्ट फॉर्म में है। तो ये पूरा जो सेंटेंस है इसको पास्ट फॉर्म में करना पड़ेगा और ये जो पहले ले लिखा हुआ है इसको लिखना पड़ेगा लेड, मतलब he laid his luggage aside and lay down to rest for a while. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लेड। अभी नेक्स्ट अगर देखें तो when calamity fell the village they faced it bravely. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कैलेमिटी फेल, यहाँ पे फेल नहीं होगा, यहाँ पे करेक्ट होगा befell, B E F E double L, मतलब कोई भी चीज़ गिरना, मतलब अचानक से कोई भी चीज़ आके गिरने को बोलेंगे बीफेल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा when calamity befell the village they faced it bravely, मतलब ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं तो the assassin was convicted and ordered to be hung. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो क्या लिखा हुआ है, टू बी हंग। ये हंग जो लिखा हुआ है, ये हंग का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टांगना, मतलब कोई भी कपड़ा, जैसे कि कपड़ा आपने धो के दिया उसको टांगने को बोलेंगे हंग। लेकिन यहाँ पे उसको बोलना, बोला गया है फांसी लगाना। फांसी लगाने को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं hanged, H A N G E D, hanged. तो यहाँ पे हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हैंग्ड। अभी नेक्स्ट अगर देखें तो if I leave now I will not be able to return back before nine P M. यहाँ पे देखिए ये क्या है, एक सुपरफ्लुअस की क्वेश्चन है, मतलब यहाँ पे जो लिखा है रिटर्न बैक, रिटर्न का मतलब ही लौट के आना होता है, तो उसके बाद हम लोग बैक यूज़ नहीं करेंगे। तो ये क्या होगा, सिर्फ होगा रिटर्न बिफोर नाइन पी एम। तो हम लोग यहाँ पे बैक को यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर बैक को यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो सुपरफ्लुअस हो जाएगा। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, लिखा हुआ है when the company offered him a purse on his retirement he refuse to agree it. तो यहाँ पे आपको क्या पता चल रहा है, इसमें बोला गया है when the company offered him a purse, मतलब कंपनी ने जब उसको एक पर्स ऑफर किया उसके रिटायरमेंट के वक्त, उसने क्या किया, उसको लेने से रिफ्यूज़ कर दिया। इसका मत यही मीनिंग आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, ही रिफ्यूज टू एग्री इट। यहाँ पे एग्री इट ना होके क्या होगा, यहाँ पे होगा एक्सेप्ट इट. यहाँ पे क्या होगा, एग्री इट ना होके होगा एक्सेप्ट इट. तो यहाँ पे हम लोग का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी, मतलब उसने वो लेने से इनकार कर दिया। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो the timid creature was driven into a narrow lane where it was slayed by the kidnapper. तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे, यहाँ पे जो स्ल्यूड लिखा हुआ है मतलब ये क्या होता है, इसको अचानक से काटना या फिर किसी को मर्डर करना। तो ये स्ल्यूड नहीं होगा, ये क्या होगा, स्लेन। तो यहाँ पे स्लेन बाय द किडनैपर्स होगा। तो मतलब हम लोग का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी। अभी नेक्स्ट अगर देखें तो being implicated in a murder case he was conclusively suspected for the unsolved murder case. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी क्या है, ये जो कॉन्क्लूसिवली सस्पेक्टेड, कॉन्क्लूसिवली का मतलब ही होता है किसी के ऊपर संदेह करना। तो यहाँ पे ऑलरेडी सस्पेक्टेड है जिसका मतलब ही होता है संदेह करना, तो फिर यहाँ पे कॉन्क्लूसिवली हम लोग यूज नहीं करेंगे। मतलब ये हो गया हम लोग का करेक्ट आंसर हो गया option B, he was suspected for all the unsolved murder case. अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है my brother thinks that somebody must have dared him steal the scooter. यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे जो डेयर है हम लोग को पता है डेयर और, और एक होता है नीड, ये दोनों क्या होता है, जब भी as a modal verb use होता है तब इसके साथ टू या फिर टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं आता है। बट ये दोनों जब मेन वर्ब के अकॉर्डिंगली यूज होता है तब हम लोग क्या करते हैं, जो वर्ब होगा उसके साथ हम लोग to plus V one use करेंगे, मतलब टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, somebody must have dared him to steal, to steal होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी, जिसमें कि होगा him to steal the scooter. अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो when I was young I can run faster than Mohan. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोला गया है व्हेन आई वाज यंग, मतलब मैं जब छोटा था तब मैं दौड़ सकता था तेज, किससे, मोहन से। मतलब यहाँ पे क्या हुआ, ये जो कैन लिखा हुआ है ये क्या है, प्रेजेंट टेंस में लिखा हुआ है, और ये सेंटेंस क्या है, पास्ट का है। तो ये कैन ना होके यहाँ पे क्या होगा, कुड। तो ये क्या होगा, when I was young I could run faster than Mohan.
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन बी। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो Harish needs not come here as it is getting dark. तो यहाँ पे देखिए, तो मैंने पहले भी बोला है अगर नीड और dare according to modal verb use होगा तो उसके साथ टू प्लस वी वन नहीं होगा, लेकिन जब according to main verb use होगा तब क्या होगा, to plus V one use होगा। लेकिन यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे नीड्स ये मॉडल वर्ब के अकॉर्डिंगली यूज हुआ है, हरीश नीड्स नॉट। ये देखिए मॉडल और किसको कहा जाता है, जैसे कि कैन हो गया, ये भी एक मॉडल है। फिर क्या होगा, इज होगा, ये भी एक मॉडल है। तो हम लोग ऐसे कभी यूज़ थोड़ी करते कि हरीश कैंस नॉट, क्योंकि मॉडल के साथ एस और यस कभी नहीं लगता है। तो यहाँ पे भी नीड अगर मॉडल वर्ब के अकॉर्डिंगली यूज़ हुआ है तो इसके साथ भी एस ऐड नहीं होगा। तो क्या होगा, Harish need not come here as it is getting dark. तो हम लोग का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं तो, तो ये नाइनटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है he dare not to go there. तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करके बताइए। और ये डेयर और नीड का मैंने जो सवाल है ये पहले भी कराया है, तो वहाँ पे देखिए आप कि कैसे नीड और डेयर को यूज़ करते हैं करके सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। ये नीड और डेयर से रिलेटेड ही सेंटेंस है, तो आप ये कमेंट करके मुझे बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अभी हम लोग लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है I use to play hockey when I was ten year old. मतलब बोला गया कि मैं हॉकी खेलता था जब मैं दस साल का था। तो यहाँ पे देखिए आई यूज टू लिखा हुआ है, मतलब ये प्रेजेंट में दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि मैं खेलता था जब मेरा उम्र दस साल था। मतलब यहाँ पे यूज के जगह क्या होगा, I used to, I used to. तो मतलब करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए, क्या होगा, I use to play hockey when I was ten years old. तो फ्रेंड्स आज के लिए यही तक था, और ये बहुत बेहतरीन सवाल है जो कि मैंने previous year question से लिया हुआ है। तो आप भी ये सब सवालों को कंप्लीट करिए, और कोई भी अगर दिक्कत या फिर प्रॉब्लम होता है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है, मैं आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का कोशिश करूँगा। So thank you for watching this video. So do hit the like button and subscribe my channel to never ever miss any updates from my channel.